अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम Design Attribute देखने जा रहे हैं चार से छः साल तक के बच्चों की किताबों का, और स्पेसिफिकली हम ये देखेंगे कि उन किताबों में Font का साइज़ क्या होना चाहिए जो बच्चों की एज के अप्रोप्रिएट हो, किताब का साइज़ कैसा होना चाहिए, किताब की Paper Quality बच्चों की रीडिंग क्वालिटी को कैसे अफेक्ट करेगी और किताब की Binding का स्टाइल कैसे होना चाहिए। सो, हम इसको शुरू करते हैं। इन कैरेक्टरिस्टिक को समझना इसलिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि बच्चों ने इन किताब को बहुत अरसे तक इस्तेमाल करना है, इनसे दोस्ती करनी है, ये किताबें उनके दोस्त होंगी। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं Font के ऊपर। एक चीज़ हमें समझनी है इस उम्र के अंदर कि बच्चा प्री स्कूलर है और वो स्कूल में एंटर होने जा रहा है। सो, हमारे पास लिटरेचर की किताबों का एक बहुत अहम पर्पज़ ये होता है कि हम बच्चों को वर्ड सेंटेंसेस से इंट्रोड्यूस करवाएं और बच्चे जो हैं लेटर्स को या डिजिट्स को समझना शुरू करते हैं। तो ये वो एज है जिसके अंदर बच्चे इन तमाम वर्ड्स को, सेंटेंसेस को या डिजिट्स को एक्चुअली रिकग्नाइज़ करते हैं अपनी टेक्स्ट बुक्स में, मुख्तलिफ़ जगहों पे, अखबारात में या मैगज़ीन्स के अंदर। सो ये बहुत ज़रूरी है कि बच्चों की विजुअल सेटिस्फैक्शन हो, और वो सिर्फ़ और सिर्फ तब मुमकिन है कि जब विजुअल्स बिल्कुल क्लियरली आ, उनको नज़र आ रहे हों और Font Size इतना क्लियर हो कि उन्हें कोई कन्फ्यूजन उसके अंदर महसूस ना हो। सो, ये बहुत ज़रूरी है कि आपका Font या आपके टेक्स्ट की यूनिटी विजुअल यूनिटी के साथ कंबाइन हो। जितनी बेहतर होगी उतनी ही बच्चों की मेमोरी पे देर तक वो वर्ड्स जो हैं रहेंगे और वो बच्चों को याद रहेंगे और बच्चे उन्हें बाद में रिकॉल कर सकेंगे। सो, uh, क्या आइडियल हमारे पास Font Size है और लाइन स्पेसिंग है चार से छः साल के बच्चों के लिए 1.5 रो स्पेस है और 20 टू 24 Font Size अगर हो तो बच्चे उसे बहुत आराम से पढ़ सकते हैं और उन वर्ड्स को याद रख सकते हैं और वो उनकी मेमोरी में लॉन्ग लास्टिंग टाइम तक रह सकती हैं। अगली चीज़ Font के अंदर ये आ जाती है कि जब हम फॉन्ट्स बनाते हैं 20 टू 24 Font Size में तो उसके कलर्स ऐसे नहीं होने चाहिए या उसके अंदर पैटर्न ऐसा नहीं होना चाहिए जो बच्चे उसको परसीव ना कर सकें या उसे रिकग्नाइज ना कर सकें और वो Font कंफ्यूजिंग हो जाए। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि Font को या आप टेक्स्ट को कभी भी विजुअल्स के ऊपर जाके नहीं लिखते जिससे विजुअल्स छुप जाएं या विजुअल के कलर्स ऐसे हों जिसकी वजह से हमें Font समझ में ना आए। उससे बच्चों की रीडिंग जो है वो थोड़ी सी मुतासिर होती है और उनका इंटरेस्ट कम हो जाता है। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है हमारे पास कि किताब का साइज़ क्या होना चाहिए। ये वो उम्र है चार से छः साल की जिसके अंदर बच्चे इंतहाई क्यूरियस होते हैं और नई नई चीज़ों को एक्सप्लोर करना चाहते हैं और वो कॉन्टीन्यूसली उनके आइडियाज़, माइंड, चॉइसेस चेंज हो रहे होते हैं। तो it is a very right age जिसमें हम बच्चों को मुख्तलिफ डायमेंशन की किताबें दे सकते हैं, साइजेस की किताबें दे सकते हैं। उससे बच्चों का उनमें इंटरेस्ट डेवलप होता है, वो अट्रैक्ट होती हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि साइज़ और डायमेंशन ऐसी होनी चाहिए कि वो टेक्स्ट और इलस्ट्रेशन को डिस्टर्ब ना करे बैलेंस तरीके से उसके अंदर आए। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ होती है चार से छः साल के बच्चों की लिटरेचर की किताबों में पेपर की क्वालिटी। सो, हम ये शुरू ही से पढ़ रहे हैं कि बच्चों की किताबों में Paper Quality इसलिए इंपॉर्टेंट है कि एक लॉन्ग लास्टिंग रिलेशनशिप है। पेपर मोटा होना चाहिए, पेपर थिक होना चाहिए जो जल्दी ना फटे, एक ड्यूरेबल पेपर होना चाहिए, इतना ग्लॉसी नहीं होना चाहिए जिससे लाइट रिफ्लेक्ट हो या आपके जो विजुअल्स हैं और कलर्स हैं वो अट्रैक्टिव तरीके से डिस्प्ले ना हो सकें। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि पेपर की क्वालिटी बहुत अच्छी हो। आ, अगर पेपर बहुत ही बारीक होगा तो डेफिनेटली वो जल्दी फट जाएगा, और अगर पेपर बहुत ही शाइनी होगा तो वो पेपर में आपके विजुअल्स और आपके कलर्स अच्छी तरीके से नज़र नहीं आएंगे। आप पेपर का साइज़ बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि टेक्स्ट और विजुअल उसमें बैलेंस तरीके से डिस्प्ले हो सकें। Last but not the least, किताब की Binding कैसी होनी चाहिए? बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए जिससे बच्चे सेफ और सिक्योर रहें और वो जिस्मानी तौर पे आ, उनको कोई नुकसान ना पहुंचाए। आ, कम क्वालिटी की ग्लूज़ का इस्तेमाल करना जो बहुत जल्दी निकल जाती हैं, जो बहुत जल्दी गीली होकर सामने आ जाती हैं, या वायर का इस्तेमाल करना खाली बहुत ख़तरनाक हो सकता है बच्चों के लिए। तो Binding की क्वालिटी को हमें सामने रखना पड़ता है। ऐसी Binding क्वालिटी हो जिससे किताब मजबूत रहे, इंटैक्ट रहे और आ, बच्चे उसे देर तक पढ़ सकें और बच्चे उसे सेफ तरीके से उस किताब से दोस्ती कर सकें, उससे देर तक खेल सकें। Thank you so much.